और इसी तरह का और एक नियम है वो ये कि दूद खाते हुए या दूद पीते हुए कोई भी नमक की चीज ना हो दूद और नमक की भी दोस्ती नहीं है जही और नमक की भी दोस्ती नहीं अगर कोई चीज दूद की खा रहे हैं तो नमक की चीज ना हो और नमक की चीज खा रहे हैं तो दूब की चीज ना हो अब आप कहेंगे it is highly impossible ऐसे impossible है कि खीर खाने है और सबजी ना हो ये तो बड़ा कुश्च पिल तो मेरा तो आपको request है कि खीर खाने है तो रोटी खीर खाएए या पूरी खीर खाएए खीर को पूरी के साथ खाएए खीर को रोटी के साथ खाएए सबजी ड्रॉप कर देज़े उसके